Hello friend, तो चलिए आज के वीडियो में जानते हैं कि अगर आप अपना Instagram account किसी भी वजह से डिलीट करना चाहते हैं हमेशा के लिए तो कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग इंस्टाग्राम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद जो है राइट साइड में सबसे नीचे में जहाँ आपका फ़ोटो रहता है, जहाँ आपका जो है प्रोफाइल फ़ोटो रहता है, तो उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है आपका प्रोफाइल ओपन हो जाता है। और सबसे ऊपर में जो है राइट साइड में जो है तीन हॉरिजॉन्टल लाइन रहता है, तो उस पर हम लोग क्लिक करेंगे। उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद सेटिंग पे जाना है। सेटिंग के बाद यहाँ पे आपको जाना है हेल्प पे और उसके बाद जो है यहाँ पे फिर से हेल्प सेंटर पे आपको क्लिक करना है। तो फिर से यहाँ पे जो है हेल्प सेंटर का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे जो है राइट साइड में तीन हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो फिर से उस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है मैनेज योर अकाउंट, तो उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा डिलीट योर अकाउंट, तो फिर से उस पर क्लिक करना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे वह आपका जो है यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है कि आप अपने अकाउंट को टेम्पररी भी डी डीएक्टिवेट कर सकते हैं और अगर आप हमेशा के लिए जो है डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट योर अकाउंट पे क्लिक करना होगा। उस पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे जो है यहाँ दो ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे है कि Instagram dot com from a mobile browser और कंप्यूटर। अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं या कंप्यूटर तो आपको पहला ऑप्शन उस पर क्लिक करना है और अगर आप, आप आईफोन यूज़ करते हैं तो सेकंड वाला पे। तो मेरे पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो पहला वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो चलिए Instagram dot dot com from a mobile browser पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे देखिए डिलीट योर अकाउंट शो हो रहा है, ठीक है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है फर्स्ट नंबर पे डिलीट योर अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो है why do you want to delete, यहाँ पे रीज़न देना होगा। आपका जो है यूज़र आईडी शो होगा, तो मेरा Pankaj Techno World शो हो रहा है और यहाँ पे क्लिक करके कोई भी एक रीज़न सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे प्राइवेसी कंसर्न कर देता हूँ और इस पर क्लिक करके यहाँ पे जो है एक ऑप्शन है री इंटर योर पासवर्ड, तो यहाँ पे आपको अपना इंस्टाग्राम आईडी का पासवर्ड एंटर करना होगा और पासवर्ड एंटर करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है डिलीट योर अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड एंटर कर देना है और पासवर्ड एंटर करने के बाद यहाँ पे डिलीट डिलीट उसके बाद आपका यूज़र आईडी शो होगा तो उस पर क्लिक करेंगे। और साथ ही यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपका जो है अभी तुरंत से ये डिलीट नहीं हो जाएगा, एक यहाँ डेट शो होगा, जैसे कि अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इस टाइम जो है यहाँ 18 अगस्त को डिलीट हो जाएगा और तब तक मेरा प्रोफाइल हिडन रहेगा, ठीक है, हाइड रहेगा। तो आपको इसी तरह से यहाँ पे अपना जो है आपको डिलीट कर देना है। उसके बाद आपका एक महीने के अंदर आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं वीडियो आपको समझ में आ गया होगा।